हेलो रवड़ी दोस्तो एक नई भरती का नोटिफिकेशन जारी हुआ है उस नोटिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे यदि आप जाना चाहते हैं पूरी डिटेल को तो आप इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रिए और दोस्तो इदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है नोलेज टीवी देशीताओं को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए तो क्योंकि यहाँ पर आपको हर रोज नई नई वीडियो मिलती रहती है और दोस्तो वीडियो अंत में अच्छे लगे तो वीडियो को लाई कर दीजगा शेयर कर दीजगा और अपनी राइ या आपकी कोई क्वैरी है तो कमेंट में जुरूर बताना ताके उसके बारे में कोई आपको जूप मिल सके थिक है तो दोस्तो अब बात करते हैं वकेंसी के बारे में कि किस प्रकार की वकेंसी है कहाँ पर जो लोकेशन है कितनी एज है तो दोस्तो हाई कॉर्ट में वकेंसी निकली है ठीक है पद का नाम है लाकलरक कम रीसर्च एसिस्टेंट ला कलर्ककम, रिशर्च एशिसेंट पद का नाम है टोटल पद दोस्तो 30 है टोटल पद कतने है? 30 वकैंसी है दोस्तो यदि एज की बात के जाए तो 18-30 साल एज मंगी गही है लेकिन 5 साल की दोस्तो छूट भी है 5 ठीटाप भी है यानि कि आपके farm है, वे start हो चुके हैं, online forum है दोस्तों, ठीक है, online forum आपके start हो चुके है और exam date भी नुह ने पहले बता रखिया है, 13 December को दोस्तो exam date है 13 December को आपका exam होगा ठीक है यदि हम फार्म बढ़ने की फीस की बात करें तो यहां पर किसी भी कटाइगरी के साथ कोई भी बेद बाउन नहीं किया गया है सभी कटाइगरी की फीस 800 रुपे दोस्तो 800 रुपे 800 रुपीज है फीस इसकी और ये फीस आपको ओन लाइन ही बढ़नी है बताना चाहँ हुआ इसके लिए मेल और फीमेल दोनों ही अपलाई कर सकते हैं ठीक है एज मैंने आपको बता दी दोस्तों पेज केल की बात कि जाए तो बीस जार रुपे दीजाएंगे आपको मंधली 20,000 रुपे मंतली आपको दिये जाएंगे ठीक है फारम आपको ओनलाइन वरणे है ठीक है यदि हम कौलिफिकेशन की बात करें क्या क्या मैंगी गी है तो दोस्तों यदि आपने LLB कर रखी है आपने LLB कर रखी है या आप LLB के फाइनल एर में हो या तो आपने LLB कर रख सकते हैं तो या भी आपने पांच साल का इंटेगरेटिड ला कॉर्श कर रखा है तो येर में हो, तो भी आप अपलाई कर सकते हैं, ठीक है? क्वालिफिकेशन समझ भाई, साथ में दोस्तों, केम्पूर्टर की नोलेज आपको बेस्चिक नोलेज, MS Word वगारा की नोलेज आपको होने चाहिए, ठीक है? तो आप apply कर सकते हैं यदि आपने ला का course कर रखा है किसी भी तरीके से LLV कर रखी है या 5 साल का इंटेग्रेड़ ला कोर्स कर रखा है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं ठीक है न? तो और दोस्तों मद्या परदेश में ये वकैंसी आई है मद्या परदेश में वकैंसी आई है लेकिन आप apply कर सकते हैं चाहे आप किसी भी state के हैं चाहे आप किसी भी state के हैं आप apply कर सकते हैं दोस्तों ठीक है यानि कि आप भरियाना से हैं आप यूपी से हैं आप बिहार से हैं आप इसके लिए apply कर सकते हैं ठीक है दोस्तो तो यह वकेंसी निकली जी दोस्तो लाक लर्ख की हाई कोर्ट में मध्या परदेश में वकेंसी आई है और आट सो पर फीस है बाइस नॉम्बर तक आप ओनलाइन फार्म अपलाई कर सकते हैं सेलेक्शन कैसे होगा आपका एक्जाम होगा एक्जाम के बाद में आपका इंटरे होगा इस बेस पे आपका असलेक्शन किया जाएगा ठीक है तो यह छी दोस्तो वकेंसी यदि आप इसके लिए अपलाई करना चाहते हैं तो वीडियो के description में लिंक है वहाँ से अपलाई कर सकते हैं ठीक है और दोस्तो इस चैनल पर आपको हो सकता है यह जो जोब आपके लिए ना हूँ लेकिन दोस्तो अगली जो जोब आएगी वो special आपके लिए आने वाड़ी है ठीक है इसलिए आप चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि अगली अपडेट आपको मिलती रहे और दोस्तो वीडियो को like, share, comment करते रहे ताकि आपको update समय समय पर मिलते रहे और मेरा भी होसला बढ़े ठीक है और next वीडियो में special आपकी qualification के हिसाब से लेके आने वाड़ा हूँ इसलिए आपको चैनल पर update रहना जोड़ी है आप विजिट करते रहे और दोस्तो यह आप किसी भी तरह की पढ़ाई करना चाहते हैं कोर्स करना चाहते हैं घर बैटे तो अ देखिए के टी डीटी ओनलाइन एजुकेशन के डीटी ओनलाइन एजुकेशन अपने आप का नाम है इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से या वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से वहां पर अभी यह आप पेड़ कॉर्स करिते हैं तो आपके लिए च्छ